हलो इवरिवन स्वागत करती हूँ आप सभी को अपने यूटूब चैनल पे सबसे पहले आप सभी को हैपी दिपावली ये व्यूडियो दिवाली के दिन का है मौर्निंग की टाइम से मैं स्टार्ट करने हूँ सुबह के बज रहे हैं साड़े दर सुबह जग करके घर की जितनी भी सापसफाई होती है वो सारा काम हो चुका है सापसफाई करने के बाद यहाँ पे मैं लग गई हूँ में गेट के लिए तोरन बनाने के लिए हर बार दिपावली में तो बाहर से ही तोरन खरीद करके लाते थे मगर इस बार मेरा मन किया घर ही पे तोरन बनाने का तो इसी उज़े से मैं आम के पत्ते, असोग के पत्ते और गेंदे का फुल मार्केट से मंग वाली थी और उसके बार तोरन बना करके लगा दी हूँ और अब ही हो रहा है साम का टाइम साम के बज रहे हैं ऐसे ही तीन या चार बज रहा होगा इतने टाइम में बच्चे यहां पे रंगोली बना रहे हैं में गेट पे और जहां जहां भी रंगोली बनाने का काम है वो बच्चे ही कर रहे हूं मैं अंदर खाना बना रही हैं ये देखिए मेरे जितरे भी 58-407 सब लोग लगे हुए हैं रंगोली बनाने में घर को सजाने में और मैं थोड़ा थोड़ा बीच बीच में आ करके वीडियो बना रही थी क्योंकि मुझे आप लोगे साथ में सेर करना था और इसी वजय सेमें वीडियो बना रही थी और कभी जदा मुझे दिवाली का तेवहार जो बहुँ ज़ादा पसंद है क्योंकि दिवाली के तेवहार में जो भी साफसफाई नहीं भी होना रहता है उसकी भी साफसफाई हो जाती है अब यहाँ पर देखिए मैं बना रही हूं खाना तो खाने में आज मेरे यहाँ बनता है दिवाली के दिन कड़ी चावल तरह तरह की पकोड़ी और ओल की सबजी ओल जिसको आप लोग जीमी कंद या सूरन के नाम से भी जानते हैं मेरे यहाँ गाओं में उसको ओल ही बोलते ह तो ओल की सबजी, कड़ी, चावल और पकोड़ी तरह तरह की देखिए मैं लोकी की पकोड़ी को उबाल रही हूं बैगन की पकोड़ी भी कट करके रखी हूं चने की भी पकोड़ी बनेगी तो बीच बीच में सारी त्यारिया चल रही है मैं खाना भी बना रही हूं और दुबारा एक बर नहाली हो नहाने के बाद यहाँ पर मैं लग गई हूँ सब को इधर साइड में बैठाई हूं सब लोग साथ में मिल करके यहाँ पर कर रहे हैं पूजा देखें जिस तरीके से आप सभी दिफावली में करते हैं वैसे तो पूजा के बारे में मुझे और अपना सिर्वाद हम सब पे बनाये रखें यही भगवान से काम ना करते है और यह देखिए यह रंगोली बच्चों के पापा बनाई यानि कि मेरे हस्बंट जी बनाये हैं काफी सुंदर रंगोली बनाये थे और यह बच्चे बनाया है सारे रंगोली का छोटा-छोटा कि पूजा हो गई है संपन तो बस लाष्ट में आरती करके और पूजा खतम हो जाएगा और हम लोग हाद जोड़ेंगे असिरवाद लेंगे लच्मी माता से कि लच्मी माता अपना असिरवाद हम सब पे बनाए रखे बस घर में बरकत होए कामकाज में व्रिधी होए सब कुछ अच्छे से रहे बस और क्या चाहिए जीवन में आप सब भी माल अच्मी का किरपा आप सब बना रहे आरती होने के बाद आज ने आप लोग के साथ में छोटा से अपना होम टूर करवाओंगे घर का अब को ले चकती हूं अपने घर के अंदर सबसे पहले यहां पर एक रंगोली बनी यह रंगोली पर दिया जला हुआ है और यह देखिए नीचे जो है कुछ भी नहीं है समान बस ऐसे ही जो भी थोड़ा बहुत समान है वह नीचे ऐसे ही पड़ा रहता है क्योंकि नीचे मैं खा भाज सोता है रात में और बाकी हम लोग दीन में बैठते हैं बैठते हैं और और मेरे हस्मेंट जी जैसे की फनिचर का काम करते हैं जो फोड़ा बहुत क्वा यह प यहां पर आने के बाद यहां पर मैं कुछ फौधे लगा रखी हूं एक पौधा तो सूख भी गया काफी सुन्दर पौधा था और उसकी जो फ्लार्विंग होती थी काफी जदा उसके सूगंद अच्छी आती थी मगर वह पौधा सूख चुका है अब उपर आने के बाद यह देखिए यहां पर सामने उपर में दो कमरे बने हुए हैं और बीच में जो एरिया बचा हुए वहां पर कीचन है तो यह है मेरा कीचन प्यारा सा वैसे तो ज्यादा अभी इसमें सुविधाय नहीं है मगर मेरे लिए यह घर स्वर्ग से कम नहीं है सपनों से कम नहीं है क्य इसलिए मैं आपको दिखा रही हूं यहां पर बरतंदों ने क्लिक सिंख दिया हुआ और यह चोटा सा फ्रीज है और यह हमारा हुआ बेड रूम मेरा बेड रूम है यह देखिए और समान पर इग्नोर किजया क्योंकि आप सब लोग देख सकते हैं यहां पर बस सिंगल वाला बेड है और साइड में जो है वो तकहत लगाया हुआ अलमीरा बगरा नहीं बना हुआ तो किसी तरीके से मैं जो आप लोग के साथ व मैं यूज करती हूं सिलाओ मसीन रखती हूं वीडियो जो बनाती हूं देख सकते हैं कॉर्णर में बोडय में करके समान हुआ है और यह सिलाओ मसीन काफे ज़्यादा प्यार है इसलिए मैं ऐसे करें और सबसे प्यारा 局ले वह वालकशूरत और काफे ज़र प्यार हम सब लोगों को है हम सब लोग साम के टाइम में या सुबह के टाइम में जब ही हमें बैठना उठना होता है तो हम लोग बैठते उठते हैं काफी जद अच्छा लगता है यहां पे भी एक प्लांट में लगा रखी हूं और बालकनी में ही रखी हुए वासिंग मसीन तो बस किसी तरीके से जो है वो घर बना हुआ है बस मेरा मन किया कि आप लोग अपना घर दिखाती हूं दिवाली के सुबह उसर पे इसलिए दिखा रही हूं बाकी आप लोग ना कॉमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोग को छोटा सा प्यारा सा घर कैसा लगा और प्लीज गलत कॉमेंट मत कीजिएगा कि ऐसे ही समान फैला हुए यह कुछ समान नहीं है जैसा भी यह जो भी है घर मेरा है और मेरे लिए काफे ज़्यादा अच्छा है बहुत साल हम लोग किराये पे रहे हैं किराये पे रहने के बाद ही यह घर मिला है तो अच्छा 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 अच्